मैं ऐसे दो बातें कहना चाहता हूँ यकीन मानिये आप ये लड़ाई जीतने जा है मैं देश के अलग-अलग हिस्व में जाते कह चुका हूँ बावन बरस की उमर है मैंने आज तक इस तरह का आंदोलन नहीं देखा था ये आंदोलन खूब सूरत है ऐसे लोगों दोरा और मापी के साथ ये कि यह भी कहूँगा कोई political party इस confusion में आज एक उसने इस आंदोलन को जन्म दिया है ये आंदोलन हिंदुस्तान के उन मा बहनों ने इस आंदोलन का जन्म दिया जो अपनी जिन्दगी में मसुफ थी लेकिन अधेर उन्हें लगा कि जब संसद नाकाम्याद हो रही है तो हमें कुछ करना होगा मैं संसद में उस दून था आम तोर पर मैं हाथ जोर के नहीं बोलता हूं मैंने हाथ जोर के ग्रे मंत्री जी से कहा था इस कानून को मत लाईए मैंने कहा था कि ये बापो का मुल्क है इसको इहराल मत बनाईए फिर भी मेजरिटी मुल्की थी पास हो गए हम मायूस हो गए लेकिन हमारी मायूस ही आप लोगोंने खत्म कर दे सरकें जाग गयूं है संसद भी जागेगी हमारी इसी बात पर बात खत्म करता हूँ अभी शाहिन बात को लेके बहुत सारी चीज़ें कही जा रही है मैंने एक लेक लिखा मैंने कभी मजाज को सुना था कि आचल का पर्चम होना तेरे माते का आचल बहुत खुब है लेकिन तुम इस आचल से पर्चम बना लेते तो अचा था आपने तो आचल से पर्चम बना लिया और आचल से बना ये पर्चम हारेगा नहीं हमें हो सकता है महीना तेर महीना दो महीना तीन महीना अगर इस मुल्क को यहां के आईन को यहां के संभीधान को पापो के मुल्क को रहना है तो जीत आपकी होगी और जिनको जहां जाना है वहाँ चले जाए उनकी सही जगा वही है, हमारी सही जगा यह है इस मिट्टी में घास की तरह होगे थे इसी मिट्टी में धफ न होंगे कही कुई नी जा रहा पस एक चीज़ करना है ये बहुत कोशिश कर रहे हैं हमें आपको प्रोवोक करने की चाहरे हम से कुछ गलती हो जाए आपने तो कमाल के जज़वे का परिचे दिया मैं खास स्वापे कहता हूँ हम सब ने सीखा है मुझे इंट्रड्यूस कराने में कहा कि उस्ताद अरे मैं तो क्लासरूम में पढ़ाता हूँ आपने तो कूली की किरांती की धारा ही बदल दी मेरे साथ एक बार स्लोगन लाईए और वो स्लोगन हम आज से ले करके तो नहोता देलाओंगी जय हिंग जय हिंग हमरा संपितान मापश करो हमरा संपितान मापश करो कि धिनकाः